जी वेलकम है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Ahamad Technology पे। जो बच्चे NIELIT से O level, A level, B level और सी लेवल कर चुके हैं, उन सभी के लिए एक बार फिर दिल्ली में रोज़गार मेला लगने जा रहा है। ये जो रोज़गार मेला है, ये जो Job fair है, ये NIELIT की तरफ से ऑर्गेनाइज होता है, NIELIT ही इसको लगवाता है। जो बच्चे NIELIT से ओ लेवल कर चुके हैं या ए लेवल कर लिया है या बी लेवल कर लिया है या सी लेवल कर लिया है, तो वो इसमें जो है पार्टिसिपेट कर सकते हैं, जा सकते हैं। इसमें आपका कोई एग्ज़ाम नहीं होता, इसमें आपका कोई जो है फ़ीस नहीं ली जाती है आपसे, ठीक है। इसमें कैसे जा सकते हैं, कहाँ जाना है, कब जाना है, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इसमें दी जाएगी। और ये हर साल लगता है। 2023 में जब लगा था उस टाइम पे कैसे लगा था वो भी आपको दिखाऊंगा मैं, क्योंकि हम भी गए थे उसमें, तीन चार दोस्त हम मिलकर गए थे कि देखते हैं क्या होता है, कौन कौन सी कंपनी आती हैं बाहर से, क्योंकि इसमें आपको बहुत सारी कंपनियां मिलती हैं जो बाहर से आई हुई होंगी और आपको जो है रोज़गार प्रोवाइड करेंगी, ठीक है, आपको जॉब्स देंगी। तो वो जॉब्स कैसे देती हैं, क्योंकि मैं वहाँ पर गया था तो मुझे पूरा इसके बारे में नॉलेज है कि किस तरीके से वहाँ पर जो है आपका इंटरव्यू होगा, ठीक है, कैसे इंटरव्यू होगा, क्या आपसे पूछते हैं, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। तो सबसे पहले ये बता दूं कि ये जो रोज़गार मेला है ये 29 सितंबर को लगने जा रहा है। अब 29 सितंबर को आपको जाना कहाँ पर होगा वो भी आपको बता देता हूँ, एड्रेस आपको दिखाऊंगा। सबसे पहले ये जान लीजिए कि इसमें O level, A level, B level और सी लेवल के अलावा भी कोई जा सकता है क्या? तो जिन बच्चों ने ट्रिपल सी कोर्स कर रखा है ना, वो भी इसमें जा सकते हैं, ठीक है। अगर आपने ट्रिपल सी किया हुआ है तो एक वो भी एक बार जा सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर जैसे आप जाते हो तो वहाँ पर जो इंटरव्यू आपका लिया जाएगा वो आपकी नॉलेज के बेस पे आपको जॉब देते हैं, ठीक है। सर्टिफिकेट भी होना चाहिए आपके पास, ऐसी बात नहीं है, लेकिन स्किल भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो सबसे पहले जान लीजिए, देखिए nielit Delhi job fair रोजगार मेला 2024, ठीक है। और ये जो है एड्रेस है, यहाँ कहाँ पे आपको जाना है, ठीक है। अप्लाई हेयर, ये एक लिंक है, इसको आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। स्क्रीनशॉट लेने के बाद इसको गूगल में स्कैन करोगे आप जैसे, तो वहाँ से जैसे बार कोड भी दिया हुआ है, बार कोड स्कैन करोगे फॉर्म खुल जाएगा। फॉर्म ज़रूर भर लेना, क्योंकि फॉर्म जैसे आप भरोगे तो आपका Registration हो जाएगा। Registration होने के बाद आपको टाइमिंग मिल जाएगी उसमें कि आपको कब जाना है, कितने बजे जाना है, ठीक है। उससे टाइम पे पहले भी चले जाओ कोई इशू नहीं है, टाइम से बाद में चले जाओ कोई इशू नहीं होता। वहाँ पे आपको जो है आपका ले, जैसे आप यहाँ पे Registration करोगे तो आपका वहाँ पर नाम पहुँच जाता है, और नाम पहुँचते ही आपका लैपटॉप में सर्च करेंगे वो नाम, अगर आपका नाम है तो फिर वो आपको आगे भेज देते हैं, ठीक है, अंदर, ठीक है। तो बहुत अच्छे तरीके से वहाँ पर सजावट भी हुई रहती है, बहुत सारी कंपनियाँ आई हुई होती हैं, बच्चे भी बहुत सारे आए हुए होते हैं, ठीक है। खाने पीने का जुगाड़ भी आपका। सबसे पहले आप एड्रेस देख लीजिए, यहाँ पे एड्रेस लिखा हुआ है, कंप्लीट एड्रेस है, NIELIT Delhi centre, Janakpuri, Pankha road, IETE institutional area, near Sagarpur police station, D block, Janakpuri, new Delhi, ठीक है। पहले ये भी Janakpuri में ही लगा था, लेकिन पहले जो है जो नियरेस्ट था वो Karkardooma कोर्ट था, मेट्रो स्टेशन, ठीक है। तो एक बार इस बार जो है Near Sagarpur Police Station है, D Block है, Janakpuri में आपको जाना है। ये कंप्लीट एड्रेस है, इसका स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे आप देखिए, ये अभी का है, दो दिन पहले पोस्ट किया गया था। A job fair is being organized by NIELIT Delhi Centre on 29 September 2024. Various companies are invited to interact with participants for engaging them in their required job profiles.
ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए, there is no fee particip-, participating in job fair. Interesting candidate are required to register for participating in the job fair. The details of, the detail of job fair is below, यानी नीचे आपको डिटेल दी गई है, उसको आप एक बार पढ़ें और उसको फिल करें, ठीक है। एड्रेस मैंने आपको बता ही दिया है, ये यहाँ पर कंप्लीट एड्रेस है, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, क्योंकि अगर आप जाओगे तो फिर आपको कोई परेशानी ना हो रास्ते में जाने में। ये एड्रेस रहेगा। अदर स्टेट के बच्चे भी जा सकते हैं, ऐसा नहीं है सिर्फ दिल्ली के ही जा सकते हैं। अदर स्टेट यूपी, बिहार जहाँ के भी जाना चाहते हैं इसमें जो है हिस्सा ले सकते हैं। सबसे पहले Registration आप कर लीजिएगा, Registration का लिंक यहाँ पर भी इन्होंने दिया है, ठीक है। Kindly send us your queries of visit NIELIT. अगर आपकी कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है आपका, तो आप NIELIT के ऑफिस पे विजिट कर सकते हैं, कर सकते हैं जो कि Inderlok में है, दिल्ली में, Janakpuri में भी है, ठीक है। Karkardooma भी लिखा हुआ है यहाँ पे। Karkardooma का मैंने देखा नहीं है, लेकिन Inderlok का, Janakpuri का देखा है। तो ये ऑफिस है इनके, यहाँ पे आप जा सकते हैं अगर आपकी कोई क्वेरी है, ठीक है। फ़ोन नंबर भी दिए हुए हैं, फ़ोन नंबर पे आप कॉल भी कर सकते हैं अगर आपको कुछ भी पूछना है Job Fair से रिलेटेड, कहाँ पे आना है, कब आना है, क्या डॉक्यूमेंट लेके आना है, क्या Registration का प्रोसेस है, हालांकि मैं बता रहा हूँ आपको, लेकिन आपकी कोई क्वेरी अगर है तो आप यहाँ पे पूछ सकते हैं, आपके सामने फ़ोन नंबर दिए हुए हैं। ये देख लीजिए, यहाँ पर 2023 का है, ये सबसे पहले मेन गेट पे लगा हुआ था ये पोस्टर जब हम गए थे, ठीक है। NIELIT Job Fair 2023 युवा रोजगार मंच, ठीक है। ये पहले लगा था 24 और 25 अगस्त को लगा था ये 2023 में, ठीक है। तो ये पहले लगा था, इस बार भी लग रहा है। इस तरीके से आपको अंदर से देखने के मिला था, यानी हमें, क्योंकि आ-, आपका तो एड्रेस अलग है इस बार, लेकिन हमारा जो लगा था वो अलग एड्रेस पे लगा था। तो इस तरीके से आपको वहाँ पर बहुत सारी कंपनियाँ आई हुई होंगी वहाँ पे, तो आपका इंटरव्यू लिया जाएगा। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप एक ही कंपनी में इंटरव्यू दे सकते हो, जितनी कंपनी वहाँ पर आई हुई होंगी आप सभी में अपना इंटरव्यू दे सकते हैं, जिसमें आपको लगे कि अच्छा लगे, जिसमें आपको अच्छी सैलरी लगे, जिसमें आपको, अ, जो कंपनी है आपकी जहाँ पर जॉब आपकी लगेगी वो अगर आपके घर से ज़्यादा दूर नहीं है तो आप उसमें जा सकते हैं, ठीक है। आपको कंप्लीट प्रोसेस वहीं पर मिल जाएगा किस कंपनी में आप जॉब करना चाहते हैं, ठीक है। सैलरी वगैरह सब आपको बता दिया जाएगा पहले ही, ठीक है। आप जो Interested होंगे वो वहाँ पर जा सकते हैं, ठीक है। सैलरी कितनी देते हैं वो भी आपको बता दूंगा मैं लास्ट में। देखिए खाने के लिए भी मिला था वहाँ पे, ठीक है, ढोकला मिला था खाने के लिए, उसमें अंदर ये था, ठीक है, एक समोसा था उसमें, एक बिस्किट का पैकेट था, एक नमकीन का पैकेट और एक बर्फ़ी थी छोटी, ठीक है। ये देखिए 2023 में जब मेल आया था बच्चों को, इस तरीके से मेल आया था, important instruction to attend NIELIT job fair युवा रोजगार मंच 2023। इसमें इन्होंने कहा था कि आपको अपनी o level का जो सर्टिफिकेट की फ़ोटोकॉपी लेकर आनी है दो दो, ठीक है, अपनी टेंथ की, ट्वेल्थ, ग्रेजुएशन, ट्रिपल सी क्या है तो ट्रिपल सी, यानी इन सारे डॉक्यूमेंट की दो दो फ़ोटोकॉपी लेके आनी है। और ये लिखा हुआ था NIELIT मेल में, आपको दिखा दूंगा मैं अभी, ठीक है। ये आपको लेके जाना था। यहाँ पर देखिए ये, ये पिछले साल का है, ठीक है। This is an reference to your application for attending NIELIT job fair Yuva Rozgar Manch 2023 to be held on 24-25 अगस्त 2023, ठीक है। D G campus, main Vikas Marg extension, near Shanti Mukund hospital, Shanti Mukund जो हॉस्पिटल है उसके पास ये लगा था, Karkardooma, न्यू दिल्ली, ठीक है। The nearest metro station To the job fair venue is Karkardooma metro station. Karkardooma metro station था नियरेस्ट वहाँ पे, ठीक है। तो ये पिछले साल का है, ये इस एड्रेस पे आपको नहीं जाना है इस बार। यहाँ इस तरीके से वहाँ पर आपको, यानी हम जब गए थे हम ये मिला था, लेकिन अब आपको जो एड्रेस मैंने बताया है इस एड्रेस पे आपको जाना है। उनतीस सितंबर को Registration कर लेना। अभी अपना Registration की जो Last date लिखी हुई है बीस सितंबर लिखी हुई है, ठीक है। Last date जो है Registration की बीस सितंबर है। बीस सितंबर से पहले पहले Registration कर लेना अपना, अगर आप जाना चाहते हो, Interested हो, आप जॉब लेना चाहते हो, ठीक है। किसी न किसी कंपनी में अगर आपको जॉब मिल जाती है तो फिर वो आपको तुरंत बुलाते हैं अगले दिन, यानी दो तीन दिन बाद कब आना है आपको वो सूचना यानी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी आपको वहीं से, तो फिर आपको वहाँ पर जाना होगा। और जो बच्चे ओ लेवल कर चुके हैं, अब उन्होंने चाहे 2023 में ओ लेवल किया हो, 2022 में ओ लेवल किया हो, या कभी भी ओ लेवल किया हो, तो आपके पास मेल आया होगा, ठीक है। एक बार मेल चेक ज़रूर कर लीजिएगा। मेल नहीं आया है तो भी आप जा सकते हैं, ठीक है। जिसके पास मेल आया है वो भी जा सकता है, जिसके पास मेल नहीं आया है वो भी इसमें जा सकता है, ठीक है। और अगर आपके साथ कोई और भी जाना चाहता है जिसने ओ लेवल नहीं किया है तो वो भी जा सकता है, आपको वहाँ पर कोई रोक टोक नहीं होगी, यानी आपको रोका वहाँ पर नहीं जाएगा, ठीक है। तो ये इस तरीके से आपके पास मेल आया होगा, एक बार ज़रूर चेक कीजिएगा। Candidates are, यहाँ पर कंप्लीट इन्फॉर्मेशन लिखी हुई है, ठीक है। यहाँ पर जो क्या-क्या इंस्ट्रक्शन है वो भी देखिए कि आपको क्या-क्या लेके आना है। तो यहाँ पर लिखा है, जैसे यहाँ पर देख सकते हैं, candidate must download and bring three copies of duly filled candidate detail from form available at, यानी एक फॉर्म आपको डाउनलोड करना है जो इस लिंक पे क्लिक करने के बाद डाउनलोड होगा, ठीक है। तो एक बार आप चेक कीजिएगा, आपके पास अगर कोई मेल आया होगा तो उसमें लिंक दिया होगा, और लिंक दिया होगा तो उसमें फॉर्म के लिए पिछले साल का है, मैं आपको जो दिखा रहा हूँ, इस तरीके से आपके पास मेल आएगा, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ। तो अगर उसमें लिंक है तो अच्छी बात है, अगर नहीं है तो आप ऐसे ही जा सकते हैं अपनी मार्कशीट वगैरह लेके टेंथ ट्वेल्थ की और ओ लेवल का सर्टिफिकेट की फ़ोटोकॉपी लेके जा सकते हैं। सर्टिफिकेट ओरिजिनल ले जाने की ज़रूरत नहीं है, फ़ोटोकॉपी ले जाओगे काम चल जाएगा। तो इसमें ये लिखा हुआ है कि आपको सारी फ़ोटोकॉपीज़ वगैरह लेके आनी है, उसकी दो दो कॉपी लेके आनी है, ठीक है। और जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है आप देख सकते हैं, it is mandatory to bring at least three latest passport size photographs, resume, government photo ID यानी आधार कार्ड वगैरह भी लेके जाना है आपको, ठीक है। आधार कार्ड, पैन कार्ड वगैरह अगर आपके पास है, ठीक है। और ऑल एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो आपके पास है, जितने भी आपने क्वालिफिकेशन आज तक हासिल किए हैं, चाहे आपने ग्रेजुएशन की हो, टेंथ ट्वेल्थ ओ लेवल जितने भी किया है आप लेके उनको जाइएगा, ठीक है। Documents and work experience certificate अगर आपके पास, यानी आप कहीं जॉब भी करते हैं तो उसका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी लेके जाना होगा, ठीक है, इफ़ एप्लीकेबल, अगर आपके पास है, अगर आप योग्य हैं उसके। करंट एम्प्लॉयर्स ऑफर लेटर, ठीक है। Last three month salary slip, please bring original documents along with three sets of photo copy. तो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट वहाँ पर किसी ने चेक किए नहीं थे, लेकिन आप लेके जा सकते हैं अगर आप लेके जाना चाहते हैं, लेकिन वहाँ पर जो है आपको इतनी सारी कोई भी चेक नहीं करता है। लेकिन आप Registration ज़रूर कर लीजिएगा, जो लिंक दिया हुआ है बीस सितंबर से पहले पहले तभी वहाँ पर जो है अलाउ किया जाएगा आपको, यानी अंदर जाने दिया जाएगा। वैसे बाहर आप घूम फिर सकते हैं, कोई इशू नहीं है, ठीक है। तो ये पिछले साल का मैंने आपको दिखाया, एक बार मेल ज़रूर चेक करना। मेल अगर आपके पास आया होगा तो आप अपना रजिस्ट्रेशन कर लेना, उसमें लिंक दिया होगा। रजिस्ट्रेशन के बाद आपको वहाँ पर विजिट करना है उनतीस सितंबर को, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ कि वहाँ पर होता क्या है, सच्चाई क्या है इसकी। और जो NIELIT Job Fair है ये हर साल लगता है। पहले आपको मैं ये बता दूँ, इसमें O level, A level, B level और सी लेवल जो बच्चे ने किया है वो वहाँ पर जा सकते हैं, विजिट कर सकते हैं, ठीक है। और जैसे आप वहाँ पर जाते हैं तो आपको बहुत सारी कंपनियाँ आई हुई होंगी, जैसे मैंने आपको दिखाया भी था अभी यहाँ पर, ये देखिए बहुत सारी कंपनियाँ, ये जो सामने आपको ये बोर्ड दिख रहा है ना, ये इस पर सारी कंपनियों के लोगो और उनके नाम दिए हुए हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको बहुत सारी चेयर्स थी, हम जब गए थे तो यहाँ पर बिठाया गया बच्चों को। और उसके बाद जैसे बच्चों को रजिस्ट्रेशन उन्होंने ना चेक किया कि रजिस्ट्रेशन क्या है, बच्चे ने नहीं किया, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन किया है तो उसको एक चिट मिलती थी, पर्ची टाइप, उसको उसके हाथ पे लगा के या उसको दे के अंदर भेज दिया जाता था, ठीक है। तो अंदर फिर कंपनियां जो आई हुई हैं उनके जो मेंबर्स हैं वो बैठे हुए हैं, लड़कियां भी होती हैं, लड़के भी होते हैं, वो इंटरव्यू लेते हैं। एक एक बार में तीन तीन चार चार बच्चों के इंटरव्यू लेते हैं और वो पूछते हैं, ठीक है, आपको किस चीज़ की नॉलेज है, ठीक है, जैसे आपको कुछ आता भी है तो वहाँ पर बता दीजिए और उसी के हिसाब से आपको जॉब मिल जाती है। जॉब जैसे हमें लगा तो वहाँ पर ज़्यादा पैसे नहीं मिलती, सैलरी ज़्यादा नहीं होती है इतनी, जैसे बारह तेरह पंद्रह सौ स्टार्टिंग सैलरी इतनी होगी आपकी, ठीक है। बारह से पंद्रह हज़ार तक की ही आपको वहाँ पर जॉब मिलती है। अगर आप जाते हैं, एक बार आप जाके ज़रूर विज़िट करिए, घूमिए, ठीक है। कुछ भी नहीं, नहीं भी होगा तो कुछ एक्सपीरियंस तो आपको होगा। आप जाके देखोगे कौन कौन सी कंपनी है, आपकी जो नॉलेज है उसके बेस पे कितने रुपए तक की आपको नौकरी मिल सकती है, तो ये आपको वहाँ पर जाके चेक करना ज़रूरी होता है, ठीक है। तो जाइएगा ज़रूर वहाँ पर, जो एड्रेस मैंने आपको बताया है इस एड्रेस पर जाइएगा, ठीक है। एड्रेस अगर आपने नोट नहीं किया तो नोट ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक है। ये एड्रेस है, ठीक है, इस एड्रेस पे जाना है उनतीस सितंबर को। रजिस्ट्रेशन ज़रूर कर लेना जो भी जाना चाहता है। उसमें रजिस्ट्रेशन में आपको कुछ नहीं फिल करना, सिर्फ अपना जो है नाम, ठीक है, और नाम के बाद आपको डेट ऑफ बर्थ अपनी चूज़ करनी है, और उसके बाद आपने पढ़ाई कहाँ से की है और कब की है वो मैं आपको लिस्ट दिखाता हूँ। जैसे एक मिनट, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं ये 2023 वाली ही लिस्ट है, ठीक है। इसमें टोकन नंबर मिले हुए हैं, ठीक है, टोकन नंबर है D one, D two, D three इस तरीके से। तो डी ए तो सीरियल नंबर आप मान सकते हैं। इसमें यहाँ पर वो है स्लॉट टाइमिंग, यानी बच्चे को किस टाइम जाना है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर full name of candidate, candidate का पूरा नाम है, ठीक है। ये लिस्ट जैसे आप इसमें आप रजिस्ट्रेशन कर लेते हो, ये पहले की है, लेकिन इस बार भी रजिस्ट्रेशन करोगे तो इस तरीके की लिस्ट में आपका नाम आ जाएगा। वहाँ पर फिर उनको नाम सर्च करना है सिर्फ आपका इसी लिस्ट में, अगर नाम है तो ठीक है, ठीक है। उसके साथ आपको ये दिया जाएगा, यहाँ पर जो लिखा है टोकन नंबर, टोकन नंबर देके आपको अंदर भेजा जाएगा, ठीक है। और फादर नेम भी रहेगा आपका, ठीक है, फादर नेम, गार्जियन नेम जो भी है। किस कंपनी के लिए आपने अप्लाई किया है, कंपनी भी पूछ जाएंगे आपसे अभी रजिस्ट्रेशन टाइम पे कि किस कंपनी में इंटरेस्ट है आपका, कहाँ पे जॉब करना चाहते हो, तो वो भी आप जो है उसमें फिल ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। तो देख लीजिए बच्चों ने किया हुआ है, बालाजी एंटरप्राइजेज में बहुत सारे बच्चों ने किया है। उसी तरीके से यहाँ पर नाम, और इसमें देखिए कितने बच्चों ने अप्लाई किया था, लगभग 544 बच्चों ने यहाँ पर इसे, और इसके भी तीन वो हैं, जैसे इस पर करता हूँ स्लॉट सी पे, ये देखिए टोटल जो बच्चे थे पाँच सौ इकहत्तर बच्चे हैं टोटल। तो इस तरीके से आपका नाम आ जाएगा लिस्ट में। आप अपना नाम चेक भी कर सकते हैं Registration करने के बाद। इस तरीके की लिस्ट आपको दिखेगी अगर, क्योंकि पहले तो इस तरीके का हुआ भी है, Registration ज़रूर कीजिएगा और उसके बाद आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। नंबर आपको मैंने बताए हैं, कोई भी आपको इशू होता है, कोई क्वेरी आपकी वहाँ पर बता बता सकते हैं आप, या उनके सेंटर पर जा सकते हैं। ये हेल्पलाइन नंबर है आपके सामने, ठीक है, नोट कर लीजिएगा, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। जो भी आपको पूछना है इनसे पूछिएगा, यहाँ पर जो नंबर दिए हुए हैं, ठीक है। तो आपको उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। और जो बच्चे ट्रिपल सी के हैं, सिर्फ ट्रिपल सी के हैं, क्या वो भी जा सकते हैं? तो आप बिना Registration के जा सकते हैं वहाँ पर, ठीक है। अगर आपको अलाउ किया जाएगा वहाँ पर तो आप अंदर चले जाना और वहाँ पर फिर आप जो कंपनी आई होंगी उनको आप इंटरव्यू दे सकते हैं अपना, क्योंकि सर्टिफिकेट से ज़्यादा वहाँ पर जैसे हमें लगा नॉलेज बहुत ज़्यादा ज़रूरी है बच्चे की, स्किल ज़रूरी है, क्योंकि वो जो प्राइवेट कंपनी कोई भी हो उसको काम चाहिए, ठीक है। सर्टिफिकेट वो क्या करेगी सर्टिफिकेट का, तो इसलिए सर्टिफिकेट है अच्छी बात है, लेकिन अगर सर्टिफिकेट नहीं है आपके पास तो मेरी सलाह ये है आप चले जाना, ठीक है। हालांकि बिना Registration के पिछली बार तो बच्चों को अंदर एंट्री नहीं दी थी। एंट्री का मतलब है जैसे आप गेट पे से अंदर जा सकते हो, लेकिन अंदर जहाँ पर आप बहुत सारी चेयर्स बिछी हुई होंगी उसके अंदर नहीं जा सकते। वहाँ पे आप बैठ सकते हो, जाके देख सकते हो कि किस तरीके से होता है, क्या होता है। लेकिन इंटरव्यू के लिए बच्चों को नहीं भेजा गया था जिन्होंने ओ लेवल नहीं किया, क्योंकि वहीं पे बहुत सारे मेंबर्स बैठे हुए होते हैं, आपका Registration में नंबर चेक करते हैं, नाम चेक करते हैं या नहीं है, ठीक है। लेकिन हो सकता है इस बार सबको अलाउ किया जाए, ठीक है। तो एक बार जाइएगा, क्योंकि आपने NIELIT से ट्रिपल सी किया है, NIELIT से ओ लेवल किया है, बी लेवल किया है, सी लेवल किया है, अच्छी बात है। जिन्होंने NIELIT से ट्रिपल सी किया है वो भी चले जाइएगा, कोई इशू नहीं होगा आपको वहाँ पर एंट्री मेरे हिसाब से मिल जाएगी इस बार, ठीक है। और कोई डाउट है आपका, आप जो फ़ोन नंबर है मैंने आपको बताया है वो वहाँ पर पूछ सकते हैं, ठीक है। वहाँ पर आपको बता दिया जाएगा कि क्या किस तरीके से आना है, क्या प्रोसेस है आपका, तो वहाँ से आपको इन्फॉर्मेशन चलेगी। चलिए, अब जो भी आपका डाउट है पूछेगा, और कमेंट बॉक्स में अगर आपका कोई इससे रिलेटेड है तो मुझे बताइएगा, वहाँ पे आपको रिप्लाई मिल जाएगा उसका। जो बच्चे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।